नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंकेता दुबे और आप देख रहे हैं देश का सबसे भरोसे मत्री शालंगी उसेट हैं इंडिया आज मकर संक्रांती का पर्व है और पूरे देश भर में हर्चुल लाव के साथ मकर संक्रांती बनाई जा रही है जब सूर्य मकर राश्ची मे नहीं तिल सूरी का प्रतीक है और आज के दिन दान और स्नान का विशेश महत्व माना जाता है तो आज स्नान किया जाता है आस्था की डुक्की लगाई जाती है साथ साथ दान भी किया जाता है और दहा जाता है कि दान करने से आपके तमाम जो पाप है वो कड़ जाते हैं स इस तरीके से आस्था की डुपकी लगाई जा रही है। सबसे पहले हम मौनिका आपका रुख करेंगे। हम देख पा रहे हैं आपके पीछे आस्था की डुपकी लगाने के लिए लोगों की मौझूद्गी है। पहुझे और पाउच्था की डुपकी लगा रहे हैं। देखिए ठंडी हवाइं चल रहे हैं यहाँ आसपास आपको देखिए कोहरे की छटा भी आपको नजर आएगी लेकिन आस्था की डुपकी लगाने के लिए या यू कहे प्रभू श्री राम को प्रणाम करने के लिए और आज क्योंकि खास मैत्व भी रहता है इस नान और दान का इसी मैत्व को और ज्यादा खास इसलिए भी बन जाता है क्योंकि देखे इस बार श्री राम लल्ला जो है विराजमान भी होने वाले हैं अपने बवे न जिस और हमारे स्थेयोगी यतिंद्र भी आयोध्या में मवजूद है यतिंद्र आज का दिन बेहद खास कुछ छटा निराली सी है सूर्य उत्तरायन हो रहे हैं और 22 जनवरी के लिए जोशो खरोश भी तमाम भक्तों में क्या आज वहाँ लोग रियाक्ट करते दिखाई दे रहे हैं जिनके बीच आपकी मौजूद्गी है कि बिल्कुल मैं अभी हनुमान गड़ी में हूँ क्योंकि लोग सर्यू में इसनान करने के बाद हनुमान जी के दर्शन करने आ रहे हैं और उससे कुछ कदम की दूरी पर ही भगवान राम बाल सरुप में विराज माने तो लगातर अलग अलग जगें से श्रत दालूं यहा अब लोग हम लोग चित्रकुर धाम करवी से आया है क्या इसनान किया मकर संक्रादी अबने सर्यू नदी में इसनान किया है बस यही कि राम लाला के जल्वित से सापना हो जाए और राम लाला अपने स्थान में आ जाए बहुत बड़ी कुशी होंगी सुक्सांती में जीव प्रदेश का से राजर्ग जिला राजगर दिला और साथ अब आता के साफी नहीं के लाट अवर पर इसके पर माकर गएथे तो कुछ भी नहीं काफी नया तो कह जबने लगा पूरे अमरावती से आए हैं दर्शन हो गए है पुरा परिशन घुमके आगए हम इसनांद करने जाएंगे अभी अभी जाएंगे फोड़ा सर्दी के वज़े से हम लेट चड़ रहे हैं लेकिन हम जाएंगे अभी ये शीरा बवानसुत्व हनुमान की जाएंगे अधा जया है नियुक्त आएंगे जे जया है ये मती जय वज़े है बगवान स्री राम जय राम जय राम स्री राम जे राम जे जे राम स्री राम जे जा राम पर बुनंदन राजा राम राजा राम जे राजा राम स्री राम जे जी खारा स्री राम जे राम जे जे राम स्री राम जे जे राड़ी तेरा गुनन्द राजा राम के भजन गाए जा रहे हैं क्योंकि हन्मान गड़ी के दर्शन करने यहां पर पहुँचिए हैं पीछे हन्मान गड़ी और उससे कुछ कदम की दूरी पर राम जेला बाल सरुप में बिराज माने और यह सब कुछ लोग सर्यू में इसनान करेंगे क्योंकि सर्दी काफी ज्यादा है और पूरा पूरा एयोध्या राम में हो गया है अब मैं आपको लिए चलता हूँ सपना के क्या हो रहा है तो हम इस वक्त राम लला के लिए जो रास्ता जा रहा है वहां पर मौझूद है लेकिन मेरे साथ में एक लेकिन इस वक्त मेरे साथ में बहुत मुख्य व्यक्ति हैं जिनोंने कई सालों का संगर्ष राम लला का देखा है हमारे साथ में आचारी जी माराज जी कैसा लग रहा है मंदिर बन गया चलते चलते थोड़ा साधर बात करें बहुत अच्छी बात है और यह मंदिर बनना क्योंकि रामलला 28 बरसा तिरपाल में रहे और उस तिरपाल में जो समेश्याय रही परकेश की परकोप बरसा स्थंधी गर्मी सभी का प्रभाव अच्छा था देखके बताईए पहले आयोद्य देखी है यहां तो पहले पुराना बस टेशन रहा और उठाए गया है और यह इस प्रकार से देखाई नहीं पड़ता रहा है बहुत अच्छा यह बन गया है ऐसा रहा नहीं कभी और ऐसा आशा भी नहीं रही कर बन जाएग कर रहे हैं यह कैसे देखते हैं अब इसको देखिए कहाने वाले अपना कहा करते हैं और विशेश कर वो लोग कहते हैं जो सनातन विरोधी हैं और ऐसे सनातन विरोधियों के ब्यान के कोई महतों नहीं रखता जो हमारे रामलला के समर्पित हैं और यह करते रहते हैं और जि वो हमारी मस्जिदों को लालची नजरों से देख रहे हैं अपनी मस्जिद को आबाद रखो। अपने उन्होंने खोदी और मस्जिदे नाको हैं ऐसा जानबूट क्या जा रहा है? देखिए उस में मगुलों के सासन रहा और जब हमारे चाहती तोड़के मंदिर बनाऊ था पिक्राम जीति ने बनाई था और उसको तोड़ करके मजीद बनाया और उसके खुदाई में परमान मिला कि ना ये तो मस्जिद बन गई है, मंदिर तोड़ करके बना है, और उसी आधार पर कोट ने आदेश दे दिया, अब वो सासन नहीं, अब हिंदू सासन है, अब ता कहेंगे कि मंदिर की मंदिर को हम तोड़ करके मस्जिद बनाएंगे, कि इसी मंदिर को पूरे भारत में पहुंचाएंगे, तो उनको उनकी जो दसा होगी, उसको कोई सोच भी नहीं सकता, क्या गुस्सा आता है ऐसी बातों को सुनकर कि हम लोगों ने इतना किया और हमें इस तरीके से बोला जा रहा है, वो सब चॉरकट हैं, बिमान हैं, धोर्त ह आतंगबादी से संबद्न उन रोगों का है, इसलिए उनको साहस मिलता है, क्योंकि आतंगबादी जो है, वो सारे देश में फैले हुए है, कौनों ऐसा देश नहीं, जहां आतंगबादी नहीं हो, तो आतंगबादी होने के कारण से, वो है इस प्रकार से भारत में अच्छ जो तेटा जोगे जो धराई इस परकार के बनाने के हमारे माननी है जोगी जी और मोधी जी कर रहे हैं और उसके बाद में इसको कह रहा है कि हमारी मैया जब तुम्हारी तोड़ी गई तब तुमने तो कभी ध्यान नहीं दिया कि हम मंदिर के क्यों तोड़ रहे हैं तुम्हा आतंगबादी से मिले हुए हैं आतंगबादी आतंगबाद करा सकते हैं जैसा कि कई बार यहां रामजन मुहिंपारू जब भी रामला तिरबाल में थे तब है आतंगबादी आये थे सब मारे गई यहां अच्छा एक बात और बताईए मैं आपको कई मरतबा मिल चुकी हूँ देख चुकी हैं आप भाब विभोर हो जाते हैं बताते बताते कि कई सालों तक टेंट में बैठे तब जाकर अब यहां बैठ रहे हैं आके कैसा लगता है अपने मन से कैसा लगता है कि कितनी बार मैंने में खुख देखिया तमाम समय सवहां रहें कि तीमें क्या समस्यां कभी कभी रहें ती लगता था मन्bli बनेगा नहीं समीस्या निया लड Agora को हमको भाई उनसे परदृतर जरूर होगा ओश्चन होगई और धुख ओनमन गया है आप हमारे रामला उस भववर मंदिर में विराजमान होंगे और यह जो कार्य हुआ है यह बत्मान स्वाइम जो हमारी सरकार है उसका देन है ये स्वभाग आप कहते हैं कि आपका है कि आपने संगर्ष देखा लेकिन अपने सामने बनता हुआ ये भाव राम मंदिर भी देख रहा है कि गम से कम उस तिरपाल 28 वरतर तिरपाल में हम पूजा किये और यतनी परिसानिया रही और जो इसके रिसीवर थे उसी के माध्यम से सबकाज होता था कोई अवसकता पड़ा तो रिसीवर से काना पड़ता था और इस और कोट के आदेश नहीं होगे हम नहीं कर पाएंगे इस चीटा वहां अंदर जाता था गर्मी रही तो एक पंखा चलता था मात उसके बार ठंडी में एक पंख्या में राम लला रहते थे और पानी जब बरस्ता था तो टप टप टपकता होगा टेंट में वह जब फड़ी आता था उसके बाद में फिर कोट के आदेश लेना करते थे अच्छा दीपक के ओल रोता इंव जलता था आरती क्यों आर्थी करते थे और जलता थे बागी दीपक रहा नहीं सकते थे उससफ पर प्रदिबंद था क्योंकि कपड़े का जो बना हुआ मन रहे हैं इसलिए वहां रोक रही कोई किसी प्रकार की यह थांडी में च साधी जै क्योंकि पंडित जी खड़े उने में जादा समठ नहीं हैं बुजुर्ग हैं बहुत सालों से सेवा कर रहे हैं और परिशान आपको नहीं करेंगे बस इतना बताई कि पूजा पदिती और दूसरा आज मकर संक्रानती है विशेश भोग आज का क्या लग रहा है यह आज तो खिजड़ी का भोग लगेगा और खिचड़ी में पूरी भी बनेगी उसमें दही पापर और अचार रहेंगे और उसका लटू रहेगा क्या कहते हैं तिल का यह सारे जी भोग लगेंगे अब भोग लगने के बाद में तो यहां परसाद अभितरन होगा इस परकार जो आज संक्रांति के का आज जो है सुरी भगवान है उतराईड हो चुके हैं माराजी बस एक चीज और जाना चाहूंगी संशित में बता दे आज हो गई 15 तारिक मात्र कुछ दिन और बचे हैं क्या-क्या तारीक दर तारीक हो रहा है कल क्या होगा परसों क्या होगा और 22 क करा रहे हैं उनके उनसे आप इंटर्ट्वियू लेलें तो आपको पूरी बात पता चल जाएगा कब कब क्या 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 होगा और क्योंकि उन्हीं की जिम्मेदारी है उन्हीं के माद्रिम से होना है इसलिए आप उन्हीं से संपर करें और इसलिए वो फीक है बस एक आखरी साथ मोहन भागवाजी रहे हैं राजपाल जी हैं यह सब एकठा होंगे और इन्हीं के मादम से जो प्रान प्रतिष्टा होगी पूरा होगा और पूरा होने के बार राम नला को उस जो सिंगासन बन चुका है नए मंदिर का उसमें अस्थापित किया जाएगा अस्थावित यह सकता है कि जैसा सुने हाथा कि पहले अस्थापित करदेंगे तो तो हो सकता पहले नाय तो जिसी ने उस्थाफित हैं यह मूर्तियां जो पहले पूरीथ हैं यह पिर खूंकि आए better proceedings एक यह से जौने मेंさん Rock और शूक्रीयार जूटने के लिए और बहुत बहुत माफी भी कि आप को इतनी दिर परेशान कि हमने खड़ा रखा और ये हमारे साथ में मुख्य अर्चक थे आमित हमारे साथ हमारी सायोगी बने हुए आमित क्या तस्वीरे दिखा रहे हैं आम ज़रा दिखाई है यह जैसे यह बिल्कुल जैसा सपना आप से 3010 से बात कर रही थी महत 6 दिन बचा हुआ है जब भगवान सिरी राम अपने भब दिब नब अलोकिक मंदिर में विरजमान हो जाएंगा और कल से जो पूजा का अनुस्ठान है उसकी सुलुवात हो जाएगी जो अचारे पहुंचने वाले वो सभी अचारे पहुंच गए हैं तैयारिया जोरों से हैं और इस वक्त में राम की पैडी के ठीक बाहर वाले सड़क पर हमें एक तस्वीर सबसे पहले आपको दिखा दू यहां पर सुबह से ही लोग यहां पर नहाने के बाद सीधे हनुमान गड़ी जा रहे हैं दरसन प यह जो जंडे हैं आज से कई साल पहले आज से कुछ साल पहले केवल 50-60, 40-50 जंडे यहां पर बिका करते थे लेकिन आज सेकडों की तदात में बिक रहे हैं आप बताइए यह जंडे जो हैं जिस तरीके से बिक रहे हैं और जिस तरीके से सरदालू आ रहे हैं और जिस तरी तो आप थो आप तो आप तो अभी बहुत राइस्थान वगरा से भी दर्सन करके आ रहा है। यहां कर्मन पर फुलित हो गया बहुत खुशी मिली और बहुत तरीके के बदला आपने जंडों की बात की पहले यहां आने आले लोगों की संख्या की कमिती इसलिए जंडे कम दिखाई दे रहे थे और लगातार चंद संख्या देरे बढ़ती जा रही है इसलिए जंडों का अज़े दिखाई जा रहे हैं तो देखिए किस तरीके सा सरधालू असुबसे ही सर्यू ना सनान करने के बाद लगातार हनुमान गडी की दर्सन कर रहे हैं इस वक्त स्टूडियो में अंकीता है आगे की खबरों के लिए अंकीता का रुप करता है और अवे जिस तरीके से हमें मनोरम द्रश्य दिखा रहे थे और लोग किस तरीके से प्रफुल्लित हैं वो तस्वीरे हम आगे भी आपको दिखाएंगे लेकिन आयोध्या काही एक बार फिर से दिक्र होगा आयोध्या में राम निला की प्राण प्रतिष्टा की तैयारी जोर शोर से चल रही है और इसी बीच राम मंदिर में सोने के द्वार लगाने का काम भी पूरा कर लिया गया है राम मंदिर में सोने के सभी 14 द्वार लगाए गए हैं जो कि राम निला के गर्वगरी के चारो ओर लगाए गए हैं तो राम मंदिर में सोने के 14 द्वार लगाए जाने थे और जिसकी अब सापना कर दी गई है राम मंदिरों में सोने के द्वार लगाने का काम पूरा कर लिया गया है आप इस बात से समझ सकते हैं कि 22 जनवरी को महस कुछ दिन बचे हैं और ऐसे में राम लला की प्राण पतिश्टा से पहले किस तरीके की तैयारिया चल रही है जोर शोर से तैयारिया हो रही है और इस भी जो तस्मीर आप देख रहे हैं ये राम मंदिर में सोने के गये हैं फिलाल चार तस्वीर आप देख रहे हैं देखे, 9 जनवरी को और द्वार लगाया गया, वहीं दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं इसमें हो आप सोने का द्वार दिखाई दे रहे हुगा जैज 17 जनवरी को लगाया गया और इन दर्वाजों को राम लला के जो द्वार हैं, मुख्य द्वार हैं वहाँ पर लगा रहे थे तो सोने के 14 द्वार लगाये जा चुके हैं, इनका काम पूरी तरीके से पूरा हो चुका है और ऐसे में आयोध्या नगरी आज राम में दिखाई दे रही है, हरोर मनोरम द्रश्य देखने को मिल रहा है और राम के नारे और जैश्री राम के नारों के साथ साथ राम के भजनों से गुण जायमान पूरी आयोध्या नगरी दिखाई दे रही है और राम मंदिर ट्रफ से राम मंदिर की नई तस्वीरे जा रही है और इन तस्वीरों में राम मंदिर में चल रहे है निर्मान कारी को दिखाया गया है साथ ही मंदिर के अंदर रोश्नी और मंदिर में लगाए गए सोने के दर्वाजे भी दिखाये गए है 22 जन्मरी को राम नला की प्राण पुदिश्टा होनी है और उससे पहले राम मंदर का निर्माण सेजी से किया जा रहा है मंदर निर्माण में जुटे कारीगार दिन रास काम में लगे हुए है तो जिस तरीके से तमाम शद्धालू जो की राम मंदिर में प्राण पुदिष्टा के इंदिजार कर रहे हैं एक जलक पाने को बेकरार रहते हैं ऐसे में राम मंदिर प्रश की ओर से धीरे-धीरे करके कुछ-कुछ तस्वीरें ऐसी हैं जाती हैं जिससे कि तुत माम शद्धालों से नाम भक्त हैं वो कम से कम अगर मंदर तक पहुच नहीं पा रहा है तो कम से कम तस्वीरों को देखकर ही संतुष हो सके अपने मन को भड़ सके लेकें राम मंदर की नई तस्वीरे जा रही है और घ्जल रहा है और तैजी के साथ क की गई है मंदिर में लगाए गए सोने के दर्वाजे भी है 14 मुख्य दर्वाजे हैं जिनको लगाने का काम अभी तक पूरा हो चुका है बाइस जर्वरी को राम नला की प्राण प्रतिष्टा हो नहीं है और इस बीच प्री राम जद्म भूमी ट्रस्ट के कोशा ध्यक्ष ग झाल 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 झाल